फोर्थ पार्ट देखिए, cos of tan inverse three by four, इसको इवेल्युएट करना है। बाहर तो आपको दे रखा है, अ, कॉस और अंदर दे रखा है टेन इनवर्स। अगर किसी तरीके से हम टेन इनवर्स को कॉस इनवर्स बना लें तो ये कैंसिल हो जाएंगे और हमें इसकी वैल्यू मिल जाएगी। तो हमारा यही काम होगा कि हम इस टेन इनवर्स को आपका कॉस इनवर्स में कन्वर्ट करें। तो हम इसे मान लेते हैं let tan inverse of three by four is equal to theta. अब यहां से हम क्या कह सकते हैं कि जो थीटा है आपका वो कहां से होगा, क्योंकि टेन की जो प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच है वो होती है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, यहां पर होती है, यानी कि माइनस पाई बाई टू होता है फोर्थ क्वाड्रेंट में जब एंगल को क्लॉकवाइज मेजर करते हैं, तो यहां से यहां यानी फोर्थ और फर्स्ट क्वाड्रेंट में। अब इसको इधर ले आओ तो टेन थीटा हमारे पास आ गया थ्री बाई फोर, यानी टेन थीटा क्या आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है। और टेन थीटा पॉजिटिव कहाँ होता है, यहां हम बता रहे थे कि एंगल इन दोनों क्वाड्रेंट्स में है, और यहां टेन थीटा पॉजिटिव होता है आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में, यानी जीरो से पाई बाई टू। तो जो हमारा थीटा है, यहां पर जो थीटा है वो होगा जीरो से pi by two. Pi by two नहीं है यहां पर क्योंकि ओपन इंटरवल है, तो जीरो से पाई बाई टू आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में ये होगा। अब टेन से कॉस कैसे निकालेंगे, टेन से सेक पर जाने का रिलेशन होता है। We know that कि sec square theta minus tan square theta is equal to one, इसको इधर ले जाएंगे और स्क्वायर को आप इधर ले जाओगे तो sec theta is equal to root one plus tan square theta. तो यहां हम वैल्यू रख सकते हैं, तो यहां से सेक थीटा आएगा under root one plus tan square theta यानी नाइन बाई सिक्सटीन। आप बोलोगे सर रूट के अंदर से तो वैल्यू प्लस माइनस आती है, तो डेफिनेटली प्लस माइनस आती है, बट यहां पर जो थीटा है वो आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में है और फर्स्ट क्वाड्रेंट में सभी पॉजिटिव होते हैं, यानी ये सेक भी क्या रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। तो that's why हम पॉजिटिव साइन ले रहे हैं। यहां पे आ गया एलसीएम 16, that is 16 plus 9, यानी कि root twenty five by sixteen, that is five by four. तो सेक थीटा किसके बराबर आ गया, फाइव बाई फोर के बराबर आ गया।
अब हमें चाहिए था कॉस इनवर्स, कॉस इनवर्स हमें मिलेगा कॉस से, तो यहाँ सेक से कॉस निकालना आसान है, विच इम्प्लाइज कि जो कॉस थीटा है वो होता है वन अपॉन सेक थीटा, यानी one upon five by four, ये फोर ऊपर चला जाएगा तो ये बन गया फोर बाई फाइव। तो यहाँ से जो कॉस थीटा है वो आ गया फोर बाई फाइव, कॉस को इधर ले आओ, theta is equal to cos inverse four by five. Theta बराबर था आपका tan inverse three by four के, यानी इस tan inverse three by four को मैं cos inverse four by five लिख सकता हूं। वैल्यू रखो यहां पर, तो ये आ गया cos of cos inverse four by five, cos inverse से कॉस कैंसिल हो गया तो फोर बाई फाइव, तो हमें वैल्यू मिल गई that is four by five. हमारा प्राइमरी टारगेट था टेन इनवर्स को कॉस इनवर्स में बदलना, ताकि हम यहां से वैल्यू निकाल पाएं।